बहुत से विदेशी मीडिया जो है वो भी कह रही है it's an anti Muslim law.
ऐसा नहीं है। आप इस लॉ को isolation में नहीं दे सकते। इस देश का एक इतिहास है। इस देश का विभाजन धर्म के आधार पर होना ही नहीं चाहिए था, मगर उस वक्त किया गया। और स्वयं कांग्रेस के नेताओं ने आज़ादी के वक्त सैकड़ों भाषणों में कहा है कि अभी मारकाट चल रही है, अभी जहाँ है वहाँ रह जाइए, बाद में जब कभी भी भारत में आएंगे आपका स्वागत है।
हम्म।
परंतु बाद में इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स चालू हुई, वोट बैंक की राजनीति चालू हुई।
अगर आप पारसी और ईसाइयों को ला सकते हैं, उन वो जो religions है, they were not born in India, तो अगर आप पारसी और ईसाइयों को ला सकते हैं तो मुसलमानों को क्यों नहीं?
देखिए, मुस्लिम आबादी के लिए ही वो हिस्सा आज भारत का भाग नहीं है।
हम्म।
वो भूमि इसीलिए दे दी गई थी। फिर तो हर देश से अव्यवस्था से जो आना चाहिए इसके लिए भारत के दरवाजे खोल लो।
मैं बाकी religions के बारे में बाद में आती हूँ, पहले मुसलमान समुदाय के बारे में बात करते हैं, क्योंकि चाहे ओवैसी साहब हों, चाहे ममता बनर्जी हों, और फिर बहुत से विदेशी मीडिया जो है वो भी कह रही है it's an anti Muslim law because आप मुसलमानों को नहीं शामिल कर रहे हैं, तो वो क्राइटेरिया ही है कि मुसलमान नहीं होने चाहिए।
ऐसा नहीं है। आप इस लॉ को isolation में नहीं दे सकते। इस देश का एक इतिहास है। 15 अगस्त 1947 को देश का विभाजन हो गया, देश तीन हिस्सों में बट गया। वो बैकग्राउंड है। भारतीय जनसंघ, भारतीय जनता पार्टी हमेशा विभाजन का विरोध किया। हम कभी सहमत नहीं थे। इस देश का विभाजन धर्म के आधार पर होना ही नहीं चाहिए था, मगर उस वक्त किया गया। जब धर्म के आधार पर आप विभाजन करते हो और वहां जो अल्पसंख्यक है उस उन लोगों पर ढेर सारे अत्याचार हो, धर्म परिवर्तन कराया जाए, इनकी महिलाओं को अपमानित कर, किया जाए, वो माँ बहन बेटी के लिए वो शरण में आए भारत की, तो क्या उसको यहाँ नागरिकता का अधिकार नहीं है? और स्वयं कांग्रेस के नेताओं ने आज़ादी के वक्त सैकड़ों भाषणों में कहा है कि अभी मारकाट चल रही है, अभी जहाँ है वहाँ रह जाइए, बाद में जब कभी भी भारत में आएंगे आपका स्वागत है।
हम्म।
परंतु बाद में इलेक्ट्रल पॉलिटिक्स चालू हुई, वोट बैंक की राजनीति चालू हुई। appeasement के कारण वो वादा कांग्रेस पार्टी ने कभी पूरा नहीं किया जो आज नरेंद्र मोदी पूरा कर रहे हैं।
सर, जो बाकी समुदाय, बाकी जो religions हैं, चाहे हिंदूज हैं, जैन हैं, बुद्ध हैं, सिख हैं, उन सबको तो मैं मानती हूँ, ठीक है, they were religions born in India, इसलिए।
नहीं, आंकड़े आंकड़े
पर पारसी और अगर आप पारसी और ईसाइयों को ला सकते हैं, उन वो जो religions है, they were not born in India, तो अगर आप पारसी और ईसाइयों को ला सकते हैं तो मुसलमानों को क्यों नहीं?
देखिए, मुस्लिम आबादी के लिए ही वो हिस्सा आज भारत का भाग नहीं है।
हम्म।
वो भूमि इसीलिए दे दी गई थी। फिर तो हर देश से अव्यवस्था से जो आना चाहिए इसके लिए भारत के दरवाजे खोल लो। भारत कहाँ बचता है?
अखंड भारत के जो लोग हिस्सा थे और जिन पर धार्मिक प्रताड़ना हुई है, उसको शरण देना मैं मानता हूं हमारी नैतिक जिम्मेदारी है और हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी।
हम्म। जो
और, और स्मिता जी, आप आंकड़े की गहराई में जाइए। जब विभाजन हुआ तब पाकिस्तान में तेईस प्रतिशत हिंदू थे, हिंदू और सिख थे।
हम्म।
आज तीन पॉइंट सात प्रतिशत बच गए। कहाँ गए सारे? इतने सारे तो यहाँ आए नहीं।
धर्म परिवर्तन।
धर्म परिवर्तन हुआ, अपमानित किया गया, दोयम दर्जे के नागरिक के नाते इनको रखा गया। कहाँ जाएंगे ये लोग?
हम्म।
क्या देश इसका विचार नहीं करेगा? देश की पार्लियामेंट इसका विचार नहीं करेगी? देश की पॉलिटिकल पार्टियों ने इनका विचार नहीं करना चाहिए?